और यूक्रेन में रूसी जनरल्स की मौत पर संसर निखेस खुलासा जनरल्स को टागेट करने में यूक्रेन की मदद कर रहा है अमेरिका बढ़ी खबर बढ़ी जानकारी अमेरिक इन्टेलिजस से मिल रही है यूकरेन को मदद एक सीनियर अमेरीक अधिकारी ने बहुत बढ़ा दावा किया है अमेरिका की मदद से रूस के जनरल्स को निशाना बना रहा है यूकरेन तो अमेरिकी अकबार न्यू यॉक टाइम्स में छपे लेक में ये दावा किया गया है अमेरिकी अधिकारी के हवाले से और क्या कुछ डीटेल्स आई है वो आपको जल्दी से समझा देते हैं दरसल रूसी जेनरल की मौत के पीछे अमेरिका का हाथ बताया अमेरिका के सीनियर अधिकारी की तरफ से वार जोन की रियल टाइम इंफिमेशन यूकरेन को अमेरिका दे रहा है अमेरिकी इंटेलिजन्स के जरिए यूकरेन को रूसी यूनिट्स की लोकेशन का पता चल रहा है डोनबास में रूसी सीक्रिट प्लान का पता अमेरिकी इंटेलिजेंस नहीं लगाया है अमेरिकी और साथ ही अपने इंटेलिजेंस से मिली सूचना के आधार पर कई रूसी जेनरल्स को टागेट किया गया अमेरिकी इंटेलिजेंस का ये सपोर्ट बैटल ग्राउंड में यूक्रेन के हक में निरनायक साबित हो सकता है और युद में अब तक अग्रिम पंक्ती के बारा रूसी जेनरल्स की मौत हो चुकी है यानि रूस को बड़ा नुकसान सिना सर ये खबरे तो पहले भी आई थी कि सारी कि सारी जानकारी रियल टाइम इंफरमेशन अमेरिका के जरिए यूक्रेन को मिल रही है और शायद यही वज़े है कि यूक्रेन जो काउंटर अटैक कर पा रहा है, रूस को नुकसान पहुचवा पा रहा है, उसके पीछे की बड़ी वज़ रही है, देखो ऐसा है कि लडाई में जब आपको लोकेशन, जो वाइटल कमांडर्स का जब जब आपको लोकेशन होता है तो यतने valueपन सिस्टम है जिसको रियल टाइम बीशिole किया दा सकता है… लेकिन अमेरीका का लख्छ है कि जब बारढरे जिनेरल मार रह तो एक कि रसन देल रहा है, लेकिन शौक्षित नहीं है, जैब वह सुरकषित नहीं है और बहुत का खॉफ उनके दिमाग में होगा तो वो कैसे operational details को पूरी तरसे तवज्जो दे पाएंगे, यह सबसे बड़ा प्रशन है, तो अब इसको लेकिन सबसे बड़ी बात है, कि यदि रूस को ये पता है, हम लोगों को पता है, आपको पता है, तो रूस को भी तो पता होगा, कि रश्ट जनरल्स का, अमेरिका इंट खीचने में भी फिलाल जो जानकारी है, उससे यही समझ में आ रहा है.